दोस्तों, बॉलीवुड में कई चर्चित बाल कलाकार हुए हैं। उनमें से कुछ आगे चलकर मुख्य कलाकारों के तौर पर भी स्थापित हुए तो कुछ गुमनामी के अंधेरे में खो गए। दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे ही कलाकार की जिन्होंने हिंदी ही नहीं बल्कि साउथ इंडियन सिनेमा में भी बतौर बाल कलाकार धूम मचा दी थी। अपनी शानदार एक्टिंग की बदौलत इस कलाकार ने महज 15 साल की उम्र में ही लीड रोल हासिल किया था। हम अपने दर्शकों को बता दें कि आज यहां बात हो रही है अभिनेता हरीश कुमार की। हरीश ने 90 के दशक में काफी लोकप्रियता हासिल की थी, पर कुछ समय बाद वो बड़े पर्दे से गायब हो गए। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो के जरिए जानते हैं कि बीते दिनों के चहेते बाल कलाकार हरीश कुमार आजकल कहां हैं और उनकी किस गलती ने उनके खुद के करियर को बर्बाद कर दिया था। दर्शकों से गुजारिश है कि वो इस वीडियो को पूरा देखें और बने रहें हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन और स्वागत है आपका next biography में। अभिनेता हरीश कुमार का जन्म 1 अगस्त 1975 को हैदराबाद के एक मध्यवर्गीय परिवार में हुआ था। इनके परिवार ने हमेशा ही उनके करियर को सपोर्ट किया। आपको बता दें कि महज 4 साल की उम्र में ही हरीश ने अपनी पहली फिल्म में काम किया था। साल 1989 में आई तेलुगु फिल्म मुद्दला कोडुकू से हरीश ने अभिनय की शुरुआत की थी। इस फिल्म में हरीश ने श्रीदेवी के बेटे का किरदार निभाया था। उसी साल आई हिंदी फिल्म एक ही भूल में उन्होंने रेखा के भाई का किरदार निभाया था। इन फिल्मों के बाद हरीश को साउथ की एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम मिलने लगा। उन्होंने अपनी संजीदगी से दर्शकों का दिल जीत लिया था। तेलुगु फिल्मों के साथ साथ हिंदी फिल्मों में भी उनको 80 के दशक में काफी काम मिला। फर्ज और कानून, अंधा कानून, जीवन धारा, प्रेम तपस्या जैसी फिल्मों में हरीश ने बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट बेहतरीन काम किया था। आपको बता दें कि फिल्म आंध्र केसरी के लिए हरीश को नंदी अवार्ड से सम्मानित भी किया गया था। हरीश सिनेमा जगत में इकलौते ऐसे बाल कलाकार रहे जिन्हें हिंदी, मलयालम, तेलुगु जैसी तमाम भाषाओं में सफलता मिली थी। बात इनके आगे की करियर की करें तो उन्होंने हिंदी फिल्मों में मेन स्ट्रीम एक्टर के तौर पर फिल्म prem qaidi से शुरुआत की थी। यह फिल्म सन 1991 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म के वक्त हरीश की उम्र महज 15 साल की थी। इस फिल्म में उनकी लीड एक्ट्रेस करिश्मा कपूर थी। अभिनेत्री करिश्मा की यह पहली फिल्म थी। फिल्म prem qaidi के प्रोड्यूसर डी रामानायडू इस फिल्म को तेलुगु में भी बना चुके थे, जिसमें भी उन्होंने हरीश को ही लीड के तौर पर लिया था। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर काफी सफलता मिली थी। इस मूवी के रिलीज के बाद हरीश ने रजनीकांत, गोविंदा, कमल हसन, धर्मेंद्र, जितेंद्र जैसे तमाम बड़े कलाकारों के साथ काम किया था। हरीश ने prem qaidi, तिरंगा, जख्मी रूह, आदमी, क्रांति क्षेत्र, फूलन देवी, गदर, Bheeshma, Coolie number 1, army, Shapath, aunty number 1, Chhota Chetan, Gundagardi, 4 दिन की चांदनी, बुलंदी, इंतकाम, न्यायदाता, जन्म कुंडली, आशिक मस्ताने, इंस्पेक्टर झांसी, आ गया हीरो जैसी तमाम फिल्में की हैं।
उनका करियर ग्राफ देखा जाए तो हरीश के हाथ करीब 300 फिल्में लगी, जिनमें उन्हें दर्शकों का भरपूर प्यार मिला। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि फिल्म इंडस्ट्री में इतना काम मिलने के बावजूद actor harish kumar को अभिनय से दूरी क्यों बनानी पड़ी। कई रिपोर्ट्स की माने तो उनका कहना है कि वक्त के साथ हरीश अपनी फिजिकल फिटनेस पर ध्यान नहीं दे पा रहे थे, जिसके कारण उनका वजन बहुत बढ़ गया था। बढ़े वजन और अनफिट लुक के साथ हरीश के लिए काम मिलना मुश्किल हो गया था। पर हाल ही में अपने एक इंटरव्यू में हरीश ने बताया था कि किसी चोट की वजह से हरीश को स्लिप डिस्क की समस्या से जूझना पड़ा, जिसके कारण उनका मूवमेंट रुक गया था। वो इस दर्द में बिस्तर से भी नहीं उठ पा रहे थे, जिसके कारण उनका वजन काफी बढ़ गया था। हरीश इस बीमारी के लिए ऑपरेशन नहीं करवाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने फिल्मों से दूरी बनाना ही मुनासिब समझा। हरीश के डॉक्टर ने भी उन्हें कंप्लीट रेस्ट की इंस्ट्रक्शन दे दी थी। आपको बता दें कि हरीश ने सन 1995 में संगीता चुग से शादी की थी। हरीश और संगीता के दो बेटे भी हैं। हालांकि उनके मां बाप से संबंधित जानकारियां इंटरनेट पर उपलब्ध नहीं है। हरीश के मुश्किल वक्त में उनके परिवार ने उनका पूरा साथ दिया था। अपनी चोट से उभरने के बाद आजकल हरीश स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले पर काम कर रहे हैं। उन्होंने ये भी बताया था कि रियलिटी शोज जैसे कि बिग बॉस से भी उन्हें अप्रोच किया गया था, पर हरीश उनके लिए एक उचित प्लेटफॉर्म की तलाश में है। आजकल वो अपनी पत्नी और बच्चों के साथ मुंबई में ही रह रहे हैं। आपको बता दें कि हरीश कुमार भविष्य में फिल्म निर्माण और निर्देशन की योजना भी बना रहे हैं। तो ये थी अभिनेता हरीश कुमार के जीवन से जुड़ी जानकारियां। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जाते जाते हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप किस स्टार से जुड़ी biography आने वाले वीडियो में देखना पसंद करेंगे। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारियों के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।